हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी Khushboo indori चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैंने बहुत दिनों से आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं की थी, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गट्टे की सब्ज़ी, जो कि मेरी फ्रेंड विनीता भाभी बना रही हैं, जिसमें उन्होंने गट्टे उबलने के लिए रख दिए हैं और लहसुन, प्याज, हरी मिर्ची और टमाटर एक साथ पीस लिया है और एक कढ़ाई में तेल लिया है, जिसमें जीरा डाला है और इसमें राई डाली है, थोड़ी सी मेथी डाली है और जो प्याज का मिश्रण बनाया हुआ था, मसाला बनाया हुआ था, वो भी इसमें ऐड कर दिया है। आप देख रहे होंगे गट्टे भी हमारे उबल चुके हैं। अब इसमें मूंगफली के दाने पीसे जा रहे हैं। इन्हें रोस्ट भी नहीं किया है, कच्चे ही पीसे जा रहे हैं। वैसे तो मैं भी गट्टे की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बना लेती हूँ, पर ये जो है खट्टी मीठी राजस्थानी स्टाइल में बनाती हैं। एक बार इन्होंने जब खिलाई थी तो हम लोग को बहुत अच्छी लगी, इसलिए फिर हम लोग इनके बनवा रहे हैं इनसे। उसके बाद हम लोग खुद भी बनाने लगेंगे। जो मसाला भुन रहा था उसमें मूंगफली के दाने पीसे हुए डाल दिए थे और अब उसमें जो सूखे मसाले होते हैं, जैसे कि आपका जो धनिया है, मिर्ची है और नमक है, सारी चीज़ें भी डाली जाएँगी। आप देख रहे होंगे सारी चीज़ें डालकर थोड़ा सा पानी, जो गट्टे उबल रहे थे उसी का पानी भी इसी में ऐड कर दिया जाएगा। ये थोड़ी सी खटाई भी डाल दी गई है, इसमें ऐड कर दिया जाएगा और इसको मसाले को खूब अच्छे से भूना जाएगा। ऐसे भूनेंगे जब तक इसमें तेल ना छोड़ दे, इतना भूनना पड़ेगा। और एक अलग बर्तन में दही लिया हुआ है, ये सौ या डेढ़ सौ ग्राम दही रहा होगा, ज़्यादा नहीं है। इसमें जो है थोड़ी सी चीनी डालकर इसे अच्छे से फेंट लिया है और दही भी उसी मसाले में ऐड कर दिया है। ये आप देख रहे होंगे मैं सारा कुछ करती हूँ, बस मूंगफली के दाने और दही ऐड नहीं करती हूँ, बाकी की मैं ऐसे ही गट्टे की सब्ज़ी बनाती थी। इस तरीके से मसाला जो है वो स्लो आंच पर भूनेंगे जब तक कि तेल ना छूट जाए। उसके बाद ये जो गट्टे हमने बनाए थे, उबाले थे, वो भी इसी में ऐड करेंगे। ये ऐड कर दिए हैं। गट्टे बहुत ही अच्छे और सॉफ्ट बने हुए हैं। लास्ट में ये सॉस भी डाली हुई है, जो कि मैं नहीं डालती थी, इसीलिए सब्जी में थोड़ा मीठापन आता है। और ये लास्ट में एक फ्राई पैन में सरसों का तेल लिया है, जिसमें हींग और कसूरी मेथी और जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है उसको ऐड करेंगे और पूरा तड़का जो है सब्जी में डाल देंगे, जिससे सब्जी का कलर, फ्लेवर कुछ चेंज हो जाएगा और कुछ अच्छा लगने लगेगा। तो ये आप देख रहे होंगे कि मिर्ची डाल दी गई है, तड़क रही है तेल में और ये पूरा जो बघार है वो सब्ज़ी में लगा दी गई है और सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनी हुई थी दोस्तों। खट्टी मीठी सब्ज़ी थी और ये हरी धनिया से गार्निशिंग कर दी है। I hope आपको गट्टे की सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आप भी क्या ऐसे ही बनाते हैं, ये भी बताइएगा, है ना दोस्तों। आप देख भी रहे होंगे कि सब्ज़ी का कलर बहुत ही अच्छा है। ये नेक्स्ट वीडियो मेरी है शॉपिंग करने की, क्योंकि लक्ष्य का birthday है तो हम लोग लक्ष्य के लिए कुछ शॉपिंग कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग कुछ क्लॉथ्स वगैरह ले रहे हैं उनके लिए। लक्ष्य को क्या पसंद आता है, क्या हम लोगों को पसंद आता है, तो हम लोग एक अच्छी सी शॉप पे आए हैं जिसमें लक्ष्य के लिए कपड़े ले सकें। और बच्चे बढ़ते हुए हैं तो बहुत ही जल्दी लक्ष्य के कपड़े जो है छोटे हो जाते हैं, तो मैं सोच रही हूँ एक दो जोड़ी कपड़े ले लेती हूँ, जो भी अच्छा लगेगा। बहुत ही अच्छी शॉप थी जिसमें गर्ल्स का और बॉयज़ का बहुत ही अच्छा कलेक्शन था। बाकी बड़ों का इसमें नहीं था, पर गर्ल्स का कुछ ज़्यादा ही अच्छा था और गर्ल्स के कपड़े कुछ ज़्यादा अच्छे आते भी हैं दोस्तों। ये देख, एक ये लग रहा था कि क्या ले लें, क्या क्या बच्चों के लिए ले लें। गर्ल्स के लिए कुछ अलग ही कलेक्शन था। हमारी शॉपिंग लगभग पूरी हो चुकी है। लक्ष्य के पापा जो हैं बिल काउंटर पर बिल जमा कर रहे हैं और अब हम लोग बाहर आ चुके हैं। इसके बाद भी इन्हें और भी सामान लेना है। स्मार्ट वॉच की ये जिद कर रहे हैं, जिसमें हम लोग इन्हें स्पोर्ट्स वॉच वॉच दिलाएंगे और भी जो भी चीज़ें चाहिए है, टॉयज़ की भी जिद कर रहे हैं। अब इनका दिन है तो हम लोग इनके ही हिसाब से चलेंगे। साल भर में एक बार इनका रहता है। यह है, ये हम लोग केक की शॉप पे आ गए हैं और केक वाले भैया ने हम लोग को डायरेक्ट बेकरी पर ही भेज दिया। वहाँ पर ये सिलेक्ट किया जा रहा है कि कौन सी केक ली जाएगी। ये केक हाल ही में बन के टेडी बियर वाली गई थी, किसी का ऑर्डर होगा। और ये आप देख रहे होंगे कि केक बन रही है फैक्ट्री में और हम लोग भी अपना ऑर्डर लिखा के आ गए थे। नेक्स्ट शॉप है टॉयज़ की, तो लक्ष्य के लिए दो टॉयज़, एक मम्मी की तरफ से एक पापा की तरफ से ले लिया गया है और इनकी लगभग शॉपिंग पूरी हो चुकी है। कपड़े, टॉयज़ और वॉच सारा कुछ इनका हो चुका है। अब आती है मम्मी की बारी, तो मम्मी को जो है एक रेड कलर की लेगीज चाहिए थी, तो हम लोग एक शॉप पे आए हैं जिसमें बहुत ही सुंदर सुंदर कुर्तीज़ का कलेक्शन था दोस्तों। बहुत ये लग रहा था क्या ले लें, पर फिर भी मैंने एक ले ही ली। एक मेरा मन आ गया था उस पर तो मैंने वो ले ली थी। मैं आपके साथ शेयर करूँगी, रिव्यू उसका दिखाऊंगी कि कैसी कुर्ती है। पर हम लेने कुछ और गए थे और लेके कुछ आ, और आ गए थे। मुझे केवल एक रेड कलर की लेगी ही चाहिए थी, लेकिन फिर हमें कुर्ता भी पसंद आ गया था तो हमने वो भी ले लिया था। मैंने कहा कि बच्चे को दिलाए हैं तो एक माँ को भी दिला दो। तो मेरे हस्बैंड बहुत ही अलग टाइप के हैं, मैं ही मना करती हूँ, वो तो कि हाँ ये भी ले लो वो भी ले लो, पर मैं ही ज़रा हाथ खींच के चलती हूँ, अपने हिसाब से चलती हूँ। तो फिर धीरे से एक छोटा सा गिफ्ट मैंने भी अपने लिए ले लिया था।
शॉपिंग लगभग पूरी हो चुकी है और हमारा जो भी हमारा जो भी लेने देने का था सारा कुछ हम लोग ले चुके हैं और समय भी पूरा हो चुका है। घर भी पहुंचना है, समय सात बज रहे हैं और घर की भी आरती पूजा भगवान हमारे बैठे होंगे, संध्या आरती करनी है तो हम लोग जल्दी जल्दी ये झांकियाँ देखते हुए एक छोटा सा एक नंबर रोड पर हमारे इंदौर में मेला लगता है, जो कि गणपति विसर्जन के बाद एक दो दिन, तीन चार दिन लगा रहता है। तो हम लोग जो है वही देख, देखते हुए निकले जा रहे हैं और दो तीन झांकियाँ लगाई जाती हैं तो वो सब देखते हुए निकले जा रहे हैं कि दूर से देख लेंगे और रात में कौन आएगा। तो बस देखकर हम लोग अपने घर पहुँच रहे हैं और अपने लक्ष्य की birthday की तैयारी हमारी इस तरीके से चल रही है। साथ ही दोस्तों, मैंने बता दिया है कि लक्ष्य का birthday है तो आप सभी आमंत्रित हैं लक्ष्य के हैप्पी birthday में। और दोस्तों, एक शिकायत मुझे आप सभी से है कि मैं हर साल आप सभी को इनवाइट करती हूँ, पर आता कोई नहीं है। सिर्फ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हैप्पी birthday लिख के भेज देते हैं, मेरे घर कोई नहीं आता है। तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, हमारे घर आइए लक्ष्य के birthday में, उसको शुभकामनाएँ दीजिए।
गाइस हम लोग लक्ष्य के birthday की शॉपिंग करके आ चुके हैं। ये सारा सामान रखा हुआ है। अभी आते से ही मुझे काम करना है क्योंकि खाना पीना बनाना है, खाना है और भगवान की पूजा भी करनी है। टाइम भी सवा सात बज रहे हैं तो पूजा भी कर लेते हैं। उसके बाद फिर इसको दिखाएँगे कि क्या क्या लेके आए हैं, लक्ष्य के birthday की क्या क्या तैयारी की है। ठीक है दोस्तों।
हेलो गाइस, इस समय रात के दस बज रहे हैं और जोरदार बारिश के चक्कर में लाइट आ नहीं रही है, बहुत देर हो गई है। और हम लोग भी मार्केट करके अभी थोड़ी देर पहले आए तो सोचा क्या बनाए क्या बनाए, और फिर अब लाइट चली गई तो हम लोग बना रहे हैं मीठी दलिया, जिसमें मेरे हस्बैंड मेरा, मेरी हेल्प कर रहे हैं।
को ऑपरेट कर रहे
लक्ष्य, लक्ष्य भी किचन में ही है, अंधेरे में दिख नहीं रहे होंगे आपको।
आ ये रहा मैं।
हाँ, लक्ष्य भी किचन में है, हम तीनों ही किचन में है क्योंकि कैंडल है नहीं, मोबाइल की रोशनी से हम लोग आज काम कर रहे हैं तो बना रहे हैं मीठी दलिया, बस वही खाएंगे और सो जाएंगे।
और मैं स्मार्ट वॉच भी आ।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, ये बन रही है मीठी दलिया और आज का खाना हमारा मीठी दलिया से रहेगा। बनाया था अंधेरे में पर खाया उजाले में, लाइट आ गई थी आधे एक घंटे में तो हम लोगों ने उजाले में खाया था। और अब मैं अपने ब्लॉग को यहीं एंड करती हूँ। आप सभी से ये आशा करती हूँ कि आप मेरे ब्लॉग को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और जो लोग नए जुड़े हैं वो हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और मुझे अप्रिशिएट करेंगे। Thank you दोस्तों, बाय बाय। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा और एक बार फिर से आप सभी लक्ष्य के birthday में आमंत्रित हैं तो प्लीज़ आइएगा ज़रूर।